Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मजे में होंगे। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बड़े खुलासे के बारे में। जी हाँ, एक बड़ा खुलासा हम करने वाले हैं और कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों को पता होगा, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको पता ही नहीं है कि चल क्या रहा है, हो क्या रहा है। और इस चीज़ को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपका लॉस कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों से ज़रूर होता है, है ना। थोड़ा सा मार्केट में समझ के चलना बहुत ज़रूरी होता है। आज Binance के ऊपर एक नया कॉइन लिस्ट हुआ जिसका नाम था रॉकेट पूल RPL, जिसका अपडेट हमने आपको मॉर्निंग में ही दे दिया था कि ये कॉइन लिस्ट होने वाला था। और दोपहर को आफ्टरनून डेढ़ बजे जो है इसकी लिस्टिंग हुई, 1:30 पे इसकी लिस्टिंग होती है Binance के ऊपर। और जब हमने मॉर्निंग में इसका अपडेट आपको दिया तो, तो बहुत सारे लोग क्या कर रहे थे, एक तरह से ना एक्टिव हो गए कि भैया इस कॉइन को फटाफट से ना खरीद लेते हैं लिस्टिंग होने से पहले, क्योंकि 1:30 पे इसकी लिस्टिंग होने वाली थी Binance के ऊपर और 1:30 से पहले कैसे ना कैसे इस कॉइन को खरीद लिया जाए। आपको पता है अभी पिछले दिसंबर, I think नवंबर दिसंबर की बात है, जो एक मैजिक कॉइन लिस्ट हुआ था Binance के ऊपर, हमने उसका भी अपडेट आपको किया था। और मैजिक कॉइन के साथ क्या कुछ हुआ था आपको पता होगा कि मैजिक की ना पहले से ही ट्रांजैक्शंस हो रखे थे Whales के, वो भी बहुत बड़े वाले। मतलब मैजिक कॉइन पहले से ही ट्रांजैक्शन पहले से ही पंप कर रहा था और Whales के ट्रांजैक्शंस, Whales का पैसा पहले से ही मैजिक में आ चुका था। और उसके बाद Binance ने अनाउंस कर दिया कि मैजिक को हम लिस्ट कर रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब मैं आज इतना बड़ा खुलासा, ठीक है, करने वाला हूं, बहुत ज़रूरी है आपके लिए भी जानना। एक्सचेंजेस और Whales, ये जो नई लिस्टिंग होती है ना, न्यू लिस्टिंग्स होती हैं, चाहे किसी भी एक्सचेंज पे कोई कॉइन लिस्ट हो रहा है। और जहां तक Binance की बात आती है, क्योंकि Binance पे अगर कोई कॉइन लिस्ट होता है ना तो उसको चार चांद लग जाते हैं, अगर नहीं भी लगते होते ना पहले से लगने शुरू, शुरू हो जाएंगे। और ऐसी, ऐसे ही हमने RPL के साथ भी देखा है ना, मतलब जो रॉकेट पूल कॉइन है पहले ही Whales ने गेम कर दिया। कहाँ इसका प्राइस 2600 या 2800 के करीब चल रहा था, है ना, 26 के I think था, लेकिन इसका प्राइस 3300 रुपीस पे पहुंच गया, 40 डॉलर तक इसका प्राइस पहुंच गया। मतलब 27 से लेके 30% का पंप इसके अंदर ऑलरेडी आ चुका है। पिछले 7 डेज की मैं बात कर लूँ तो 60% के करीब इसका पंप आ चुका है। तो क्या हो रहा है, मतलब Whales, अब देखो कॉइन पहले से ही पंप कर रहा है इतना ज्यादा। अब देखो होता क्या है कि ये, ये सब चीजें ना Whales और एक्सचेंजेस के बीच की बात है, ठीक है ना, तो आपको पता है ना हमको पता है कि नेक्स्ट कौन सा कॉइन Binance के ऊपर लिस्ट होने वाला है, है ना। क्योंकि अगर आपको पता चल जाए कि ये, ये कॉइन कल Binance पे लिस्ट होगा तो आप अभी पैसा डाल दोगे उस कॉइन के अंदर। आपको 1 वीक पहले किसी कॉइन के बारे में पता चल जाए तो आप पैसा डाल दोगे।
अब Whales के पास पैसा है, Exchanges के पास पावर है, Exchanges के पास पैसा है और Exchanges के हाथ में है कि पैसे को कैसे बनाना है। Exchanges भी हैं इस लिस्ट के अंदर और साथ के साथ Whales, आप दोनों की एक, एक तरह से कह सकते हो साठ गांठ है ना। और Whales पहले से ही पैसा डाल देती हैं उस कॉइन के अंदर जो Binance के ऊपर लिस्ट होने वाला है, किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट होने वाला है, क्योंकि Exchanges पे Whales का पैसा रखा हुआ है, Exchanges Whales को मतलब Whales का मोटा पैसा Exchanges के ऊपर, तो भैया Exchanges तो और Whales का कुछ ना कुछ तो कनेक्शन है ही। और ये सब अंदर की बात है, ठीक है, लेकिन पता किसी को भी नहीं होता। और यही चीज़ हुई थी मैजिक के साथ, Whales ने काफ़ी अच्छा पैसा बनाया था, पहले से ही उसको खरीद लिया, पहले से ही उसको पंप कर दिया और बाद में Binance ने अनाउंस कर दिया। और Binance की अनाउंसमेंट अगर आप देखो लिस्टिंग को लेके सिर्फ दो या तीन घंटे पहले आती है। आज मॉर्निंग में नाइन ए एम के करीब जो है लिस्टिंग का अनाउंसमेंट आता है और वन थर्टी पे ये लिस्ट हो गया। तो तीन चार घंटे पहले ही लिस्टिंग का अपडेट आता है। कोई ये नहीं है कि लिस्टिंग का अपडेट आपको वन वीक पहले मिल जाएगा या एक दिन पहले मिल जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। Binance बिल्कुल भी टाइम नहीं देता, तीन से चार घंटे का टाइम मिलता है आपको, और वो तीन चार घंटे जब आपको पता चलता है तो कॉइन उस टाइम पे ऑलरेडी मून पे जा चुका होता है। अब ऐसे टाइम पे बहुत सारे लोग फोमो करते हैं। हम रॉकेट बुल की अभी हमने बात की आज, है ना, कि लिस्टिंग होने वाली है। बहुत सारे लोग इतना, मतलब क्या ही बताऊं, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि इस कॉइन को खरीदना कहाँ से है। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आए, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि इस कॉइन को कहाँ से खरीदे। तो इस कॉइन को खरीदना, अब देखो खरीदेंगे क्यों, क्योंकि Binance पे लिस्ट होने वाला है। Binance पे लिस्ट होगा तो कहीं ना कहीं अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा। जिन लोगों को नहीं पता Whales और Exchanges के बीच में क्या खेल होता है, वही लोग फंसते हैं ऐसे फॉर्मों के चक्कर में, है ना। और ऑलरेडी प्राइस गिरा जब ये लिस्ट हुआ, है ना, अभी थोड़ा सा प्राइस में करेक्शन देखने को मिल रहा है और वो चीज़ एक्सपेक्टेड थी। हमने आप टेलीग्राम पे पहले ही कह दिया था कि अगर आप खरीदने जा रहे हो तो मैं आपको यही कहूँगा पहले लिस्टिंग होने दो, बाद में एंट्री लेने का मौका मिलेगा, लिस्टिंग होने दो उसके बाद करना जो कुछ करना, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग, आपने मैजिक के साथ भी यही देखा था, मैजिक जब लिस्ट हुआ था उसका प्राइस भी गिरा, तो ऑलरेडी Whales ने क्या कर दिया, गेम तो पहले ही हो जाता है। आज कोई इवेंट होता है या कोई लिस्टिंग होती है, गेम तो पहले ही हो जाता है, बाद में तो सिर्फ डाउनफॉल देखने को मिलती है। और जो उस पीक पे खरीद लेते हैं उस कॉइन को, अब तीन हज़ार तीन सौ पे जिन लोगों ने खरीदा, अभी तीन हज़ार के करीब इसका प्राइस आ चुका है, तो वो लोग लॉस में आ गए, है ना। तो इस तरह होता है लॉस छोटी-छोटी गलतियों से। लेकिन ये इतना बड़ा खुलासा है कि Whales किस तरह से पैसा बना लेती हैं, Exchanges कहीं ना कहीं Whales को सब पता चल जाता है कि ये कोई लिस्ट होने वाला है, है ना।
और Whales पहले से ही उस कॉइन को पंप करना शुरू कर देती है और Whales काफ़ी अच्छा पैसा बना लेती हैं, साथ के साथ एक्सचेंजेस भी, है ना। तो दोनों की जो है एक साठ गांठ आप कह सकते हो। और इन लिस्टिंग्स का बेनिफिट सिर्फ और सिर्फ Whales को होता है और Whales को ही पता चलता है कि पहले से ही इस एक्सचेंज पे लिस्टिंग होने वाली है, है ना। हमने शिबा इनु का भी एक केस देखा था जब रॉबिनहुड पे लिस्टिंग होने वाली थी। इवनिंग में रॉबिनहुड के ऊपर लिस्ट हुआ था शिबा इनु, लेकिन उस मॉर्निंग के अंदर इतने बड़े बड़े ट्रांजैक्शन किए Whales ने, I think five to six transactions हमने कवर किए थे उस टाइम पे, मुझे आज भी याद है क्लियरली, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इतने बड़े ट्रांजैक्शन थे वो शिबा इनु को लेके, और इवनिंग में क्या हुआ, शिबा इनु लिस्ट हो गया रॉबिनहुड पे और प्राइस बढ़ गया 35% तक। तो Whales किस किस तरह से पैसा बना लेती हैं, किस तरह से उनको पहले ही सब पता चल जाता है, ये चीज़ तो क्लियर हो गई होगी आपको। सिर्फ लॉस होता है तो रिटेल इन्वेस्टर्स का जो फोमो पे बाय करते हैं, पीक पे बाय कर लेते हैं, है ना। तो आपको भी इन सब चीज़ों से बच के रहना चाहिए, आपका लॉस नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हुई हैं मैजिक के साथ भी और रॉकेट पूल के साथ भी। तो आगे जो अपडेट रहेंगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।